Hello my dear media aspirants, media exams के इस प्लेटफॉर्म पर मैं Hari Shankar Soni आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम जामिया के अंदर जो ऑप्शंस आपको प्रोवाइड होते हैं MASS COMMUNICATION या जर्नलिज्म के कोर्सेज में, वो क्या ऑप्शंस हैं उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। शुरू से लेके लास्ट तक सारी जानकारी एक, या मैं कहूँ कि बेसिक ओवरव्यू मैं आपको दे ही दूंगा इस वीडियो के अंदर, ठीक है। तो IIMC के बाद जो एक अच्छा ऑप्शन बहुत से एस्पायरेंट्स समझते हैं, मानते हैं, मैं भी कहता हूँ, जामिया है। जामिया मिलिया इस्लामिया जो कि दिल्ली के ओखला में स्थित है, एक बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है जिसमें तरह तरह के कोर्सेज हैं। जैसे JNU है उसी तरह का कुछ जो है आप जामिया भी मान सकते हैं कि एक बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है। उसके कोर्सेज, हर तरह के कोर्सेज जो हैं अपने आप में बहुत फेमस हैं। किसी भी कोर्स को जो है बहुत अच्छे तरीके से जामिया कंडक्ट करवाता है, पढ़ाता है। और वैसे ही MASS COMMUNICATION journalism के कोर्सेज भी जामिया में अच्छे तरीके से चलते हैं, जहां पर प्लेसमेंट्स को लेकर भी जो है एक अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ एस्पायरेंट्स के अंदर देखी जाती है। पहले भी मैंने बहुत से वीडियोस बना रखे हैं और हमारा सिलेक्शन रेट भी जो है यहाँ पर बहुत अच्छा है, ठीक है। और मेरा जो प्रेडिक्शन भी वो हर साल रहता है, वो भी काफ़ी अच्छा रहा है अब तक, और काफ़ी तारीफ़ जो है इस मामले में सुनने को मिलती है। I hope कि ये आगे भी चलता रहेगा। लेकिन अब जो नए एस्पायरेंट्स जिनको जामिया के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है, कोर्सेज़ के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है, उनके लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ कि कैसे क्या सब कुछ होता है। देखिए, जामिया मिलिया इस्लामिया, ठीक है, जिसको हम शॉर्ट में JMI कहते हैं, उसमें जो PG courses चलते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर दो तरह के डिपार्टमेंट है। एक है AJK MCRC, Anwar Jamal Kidwai, ये नाम है एक डायरेक्टर साहब का जिनके नाम पर है ये, ठीक है। MCRC मतलब MCRC, Mass Communication Research Centre. तो AJK MCRC जो है एक डिपार्टमेंट का, एक सेंटर का नाम है जो कि जामिया के अंदर चलता है। दूसरा डिपार्टमेंट है हिंदी डिपार्टमेंट, ठीक है, जो कि, अ, BA मास मीडिया का कोर्स भी करवाता है, ठीक है, और साथ में ये कोर्सेज भी करवाता है जिसके बारे में हम जानेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ये देखिए, जो लोग ट्वेल्थ पास हैं उनके लिए ये ज़रूरी है, BA मास मीडिया कोर्स भी जो है जामिया में होता है। आप BA भी कर सकते हो मास मीडिया में, ठीक है। होगा ये हिंदी में ही, क्योंकि ये हिंदी डिपार्टमेंट का कोर्स है, ठीक है। इंग्लिश में, इंग्लिश मीडियम वालों के लिए ऑप्शन नहीं है जामिया में BA करने का मास मीडिया से, ठीक है। तो अब देखिए, जो AJK MCRC है उसके जो ख़ास तौर से मेनली जो कोर्सेस हैं वो ये है, और ये सारे कोर्सेस इंग्लिश में होते हैं, ठीक है, हिंदी मीडियम में नहीं होते। हिंदी मीडियम वाले कोर्सेस ये हैं, ठीक है।
और ये जो मैं ये भी कह सकता हूँ, देखिए जो ठीक ठाक इंग्लिश बोल लेते हैं तो बहुत से लोग इसमें ट्राई करते हैं और कुछ लोगों का हो भी जाता है, ठीक है। तो ट्राई ज़रूर करना चाहिए। अगर आपकी इंग्लिश ठीक ठाक है, आप लिख सकते हो, बोल सकते हो, पढ़ सकते हो, तो आप हिंदी तक ही सीमित मत रहिए, इन कोर्सेज़ के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं। और बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनको एमए ही करनी होती है for the UGC NET वगैरह भी उनका अगर रहता है तो वो एमए ही करना चाहते हैं, तो उनके लिए भी ये जो जामिया के जे के एम सी आर सी वाले कोर्स हैं काफ़ी अच्छे रहते हैं, ठीक है। तो कौन से कोर्स है? MA Mass Communication है जिसमें 50 सीटें हैं, कन्वर्जेंट जर्नलिज्म है जिसमें 20 सीटें हैं, मीडिया गवर्नेंस है जिसमें 30 सीटें हैं, डेवलपमेंट कम्युनिकेशन है जिसमें 20 सीटें हैं, ठीक है। ऐसे करके इन चारों कोर्सेज में 120 सीटें हैं, 120 seats in these courses. Mass communication 50, convergent 20, media governance 30, development communication 20, इतनी सीट्स जो है हैं, ठीक है। अब जैसे कि इनका नाम है वैसे ही इनका काम है। MASS COMMUNICATION में सब कुछ आता है। MASS COMMUNICATION जब हम वर्ड लिखते हैं तो उसमें जर्नलिज्म भी आता है, उसमें एडवर्टाइजमेंट है, उसमें पीआर है, उसमें सिनेमा है, ये सारी चीज़ें जो आती है वो सारी MASS COMMUNICATION के इस कोर्स में आपको पढ़ाई भी जाती है, ठीक है। हालांकि क्योंकि ये जो सेंटर है जे के एम सी आर सी बहुत हद तक जो है सिनेमा वाली चीज़ पर फोकस करता है। एंट्रेंस एग्जाम में भी आपको जो है देखने को मिलेगा कि सिनेमा को लेकर जो है बहुत से क्वेश्चन आपसे एंट्रेंस एग्जाम में भी ये लोग पूछते हैं। तो वैसे ही अब कन्वर्जेंट जर्नलिज्म की बात करें तो जर्नलिज्म जैसे नाम लिखा है तो ये जर्नलिज्म पर फोकस है। कन्वर्जेंट जर्नलिज्म आप ये समझिए कि जर्नलिज्म के हर एक एस्पेक्ट, हर एक लेवल पर जो है यहाँ पर बात की जाती है, यहाँ पर पढ़ाया लिखाया समझाया जाता है, ठीक है। तो ये जर्नलिज्म को फोकस्ड डिपार्टमेंट है। गवर्नेंस इन द सेंस की आ, कुछ एडमिनिस्ट्रेटिव जो चीज़ें रह जाती है, मीडिया के मैनेजमेंट को लेकर जो हो जाती है, ठीक है, गवर्नेंस सेक्टर की जो स्टोरीज़ हो जाती है वो कहीं ना कहीं इस पर चीज़ें जो है रहती है, ठीक। और यहाँ जो अब डेवलपमेंट कम्युनिकेशन वाला कोर्स है, अब जैसे कि नाम है development communication, not only journalism लिखा हुआ है। एक तो था डेवलपमेंट जर्नलिज्म जिसमें क्या होता है कि जो डेवलपमेंट के रिगार्डिंग स्टोरीज़ हैं ख़ास तौर से उन्हीं के बारे में चर्चा होती है, उनको कैसे कवर करना, ये सब चीज़ें होती है, ठीक है। जैसे मैंने आपको शुरुआत में बताया कि कम्युनिकेशन में सब कुछ आ जाता है, एडवर्टाइजमेंट है, पीआर है, सिनेमा है, सब कुछ आता है, फिर मीडिया तो है ही है अपने आप में। तो वो सब कुछ जो है उन सब के अंदर जो डेवलपमेंटल वाली जो स्टोरीज़ हैं वो सब कुछ जो है इसके अंदर आता है। तो जब डेवलपमेंट जर्नलिज्म तो है ही है, फिर MASS COMMUNICATION के अदर सेक्टर में भी जो आस्पेक्ट उसके हैं वो भी इसमें कवर होते हैं। तो ये कोर्स जो है इस तरीके से चलता है। बाकी मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप जो हैं इसका सिलेबस ज़रूर पढ़ सकते हैं और एकेडमिक सिलेबस भी पढ़ें। एंट्रेंस एग्जाम का सिलेबस अलग होता है, एकेडमिक सिलेबस यानी कि दो साल में आपको क्या पढ़ाया जाएगा वो सिलेबस भी जो है हर एक एस्पिरेंट्स को पढ़ना चाहिए। अगर आपके पास मौजूद नहीं है तो मैं अपने MEDIA EXAMS के एप्लीकेशन पर और Telegram Channel पर दोनों जगह मैंने अपलोड कर दिए हैं। दोनों जगह पर जो है आप मीडिया ये जो कोर्सेज़ हैं इनके सिलेबस को पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो अगर आपने हमारी एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं कर रखी है MEDIA EXAMS वाली तो वो डाउनलोड कीजिए। Telegram Channel है MEDIA EXAMS नाम से ही, वो भी आप सब्सक्राइब कीजिए। और यूट्यूब चैनल जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब it, क्योंकि आगे मैं कई तरह की चीज़ें आपके लिए लेके आऊँगा, ठीक है। तो ये बेसिक डिफरेंस मैंने आपको बताया, टोटल सीट्स बताई, ठीक है। इनके पैटर्न की बात करें तो देखिए जो रिटर्न एग्जाम है, ठीक है, सबसे पहले तो आपको रिटर्न एग्जाम देना पड़ेगा। इन सभी के अंदर रिटर्न एग्जाम है, ट्रेडिशनल वे में होता है, ठीक है। कोरोना काल में भी कुछ भी चेंज नहीं हुआ, जिस तरीके से एग्जाम पिछले कई सालों से हो रहा है लगातार चला जा रहा है, ठीक है। हाँ, हर साल पैटर्न में स्लाइटली चेंजेस होते हैं, ऐसे नहीं है कि पिछले साल जैसा ही पेपर एकदम डिटो आ गया है। कुछ न कुछ न्यू करने की कोशिश जो है जामिया के एंट्रेंस एग्जाम में प्रोफेसर लोग करते हैं, ठीक है। तो एकदम डिटो पेपर नहीं होता, बहुत हद तक मुझे प्रेडिक्शन करना होता है कि अब क्या हो सकता है, किस तरह से नया क्वेश्चन बनाया जा सकता है। ऐसे नहीं कि जो पुराने सारे क्वेश्चन हैं केवल उसी को करके हम चले जाएं, थोड़ा कुछ न्यू करने की भी ज़रूरत आपको रहती है। और मैं भी जब आपने क्वेश्चन देता हूँ प्रिपरेशन कोर्स में, प्रैक्टिस में, टेस्ट में, तो कुछ नया डालने की कोशिश करता हूँ, कुछ ऐसा एस्पिरेंट्स के सामने रखता हूँ कि अचानक से कुछ एकदम नई तरीके से उनको लिखने के लिए देता हूँ, ताकि उस चीज़ के लिए वो तैयार हो सके। क्योंकि जामिया के एंट्रेंस एग्जाम में ऐसा होता है, वो अचानक से कुछ ऐसा क्वेश्चन आपको बना के डालेंगे कि आपने पहली बार देखा, सुना और पढ़ा होगा, ठीक है। तो ऐसी चीज़ें जामिया के अंदर होती है, लेकिन ट्रेडिशनली पैटर्न बहुत फिक्स है, ठीक है। जैसे हम बात करें MASS COMMUNICATION है, कन्वर्जेंट जर्नलिज्म है, तो इनमें क्या है कि रिटर्न एग्जाम होगा, ठीक है। बीस नंबर के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछ लेंगे, ठीक है, जिसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी। बीस क्वेश्चन के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो बीस के बीस क्वेश्चन तो आपको करके आने ही है। और उसमें बहुत से क्वेश्चन सिनेमा से रिलेटेड रहते हैं, खासतौर से MASS COMMUNICATION वाले कोर्स में। एक सौ अस्सी नंबर का एकदम पूरा सब्जेक्टिव रहेगा, ठीक है, पूरा सब्जेक्टिव इन द सेंस कि एक क्वेश्चन है उसका आंसर आपको लिखना है कि क्या होगा, ठीक है। तो ये करके दो सौ नंबर का एक पूरा पेपर हो जाता है, जिसमें बीस क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव है, एक सौ अस्सी नंबर का सब्जेक्टिव क्वेश्चन है, ठीक है। उसके बाद पोर्टफोलियो पचपन नंबर का, इंटरव्यू होगा पैंतालीस नंबर का। ऐसे करके जो आपकी मेरिट बनेगी वो आई वो जो है आउट ऑफ थ्री हंड्रेड मार्क्स बनेगी। टोटल जो मेरिट बनेगी MASS COMMUNICATION में, कन्वर्जेंट जर्नलिज्म में, डेवलपमेंट कम्युनिकेशन में, इनमें जो मेरिट बनेगी वो थ्री आउट ऑफ बनेगी। मीडिया गवर्नेंस का थोड़ा पेपर अलग होता है, सौ नंबर का होता है, ठीक है। तो ये है रिटर्न, पोर्टफोलियो और इंटरव्यू, तीन चीज़ें आपको जामिया में फेस करनी होती है। Portfolio in the sense detail CV, जो आप सीवी बनाते हो तो आप बहुत बेसिक डिटेल लिख देते हो, लेकिन पोर्टफोलियो में आपकी अब तक की जितनी भी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, जो भी आपने किया धरा है, वो सब कुछ जो है आप एक वर्ड फाइल में या फिर जैसे भी पीपीटी टाइप में जैसे भी बनाना चाहो, एक ई पोर्टफोलियो आपको बनाना होता है, ठीक है। तो वो पोर्टफोलियो भी जो है 55 नंबर रखता है, उसके बहुत ज़्यादा मार्क्स हैं, इंटरव्यू से भी ज़्यादा मार्क्स उसके पोर्टफोलियो के रहते हैं, ठीक है। तो ये आउट ऑफ 300 पूरी मेरिट बनती है, ठीक है। अब हम चलते हैं थोड़ा सा हिंदी की तरफ, ठीक है। हिंदी डिपार्टमेंट का कोर्स है, इनका एंट्रेंस एग्जाम भी हिंदी में होता है, एकेडमिक पूरा जो है हिंदी में होता है। इन तीनों में सबसे अच्छा कोर्स जो है वो है PG diploma in radio television. ये सबसे ज़्यादा फेमस, थोड़ी सी कट ऑफ भी जो है इन दोनों के मुकाबले इसकी हाई रहती है। इसमें जो कट ऑफ है इनकी हाई रहती है, MASS COMMUNICATION और कन्वर्जेंट जर्नलिज्म की, ठीक है। तो इनमें सिलेक्शन थोड़ा मुश्किल है और इसमें सिलेक्शन थोड़ा मुश्किल है। इसके लिए आपको बहुत ज़बरदस्त लेवल की प्रिपरेशन चाहिए होती है, तब जाके कोई सिलेक्शन होता है। मैं ये नहीं कह सकता हूँ कि कोई भी चलते फिरते इसका सिलेक्शन ले लेगा, आज की डेट में ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है, क्योंकि हर साल कंपटीशन इस लेवल पे बढ़ रहा है कि लोग एक एक दो दो नंबर से रह रहे हैं। देखिए आप बहुत अच्छा कर तो जाते हैं एस्पायरेंट्स, चलते फिरते भी बहुत, जो अगर कहीं लिख रहे हैं, पढ़ रहे हैं, एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, वो सब लोग भी जो है पेपर देते हैं, तो वो निकाल तो लेते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं उनका फंसता है, ठीक है। तो उनके चांसेस भी रहते हैं। और जो नए एस्पायरेंट्स हैं जो ये सब नहीं कर रहे, यूपीएससी एसएससी में नहीं हो, उनको थोड़ा सा देखने की ज़रूरत है कि आपको कंपटीशन थोड़ा सा उस तरह के एस्पायरेंट्स के साथ भी है, ठीक है, क्योंकि आपको पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर जो सब्जेक्ट्स हैं, सब्जेक्ट्स इन द सेंस कि केवल एक जगह से क्वेश्चन नहीं आ रहे हैं, मीडिया सेगमेंट के साथ एडवर्टाइजमेंट है, पीआर है, सिनेमा है, हिस्ट्री है, पॉलिटी है, इकोनॉमी है, जियोग्राफी है, इंटरनेशनल रिलेशंस है, हर जगह से क्वेश्चन आ रहे हैं। करंट अफेयर में तो अपने आप में सब कुछ आ ही जाता है, जीके के अंदर सब कुछ आ ही जाता है, तो हर जगह से क्वेश्चन आना होता है। अब एक यूपीएससी एस्पायरेंट्स का ये सब कुछ मजबूत है, मीडिया सेगमेंट को छोड़ के थोड़ा सा उसने मीडिया सेगमेंट सिनेमा पढ़ा कि उसके बल्ले बल्ले हो गई जामिया में, ठीक है। और आप केवल मीडिया सेगमेंट से अगर आए हैं, या कुछ लोग तो बीकॉम करके आए हैं, अब बीकॉम वाले ने ना तो जीके कर रखा है, ना मीडिया सेगमेंट कर रखा है, ना यूपीएससी एस्पायरेंट्स की तरह जो है कुछ हिस्ट्री पॉलिटी इकोनॉमी जियोग्राफी भी नहीं है, ठीक है, तो उनका सिलेक्शन थोड़ा सा और मुश्किल हो जाता है। अब भाई जो मीडिया सेगमेंट से आ रहा है कम से कम उसका थोड़ा सा वो तो स्ट्रॉन्ग है, या यूपीएससी की तैयारी करते हुए आ रहा है तो या उसका हिस्ट्री पॉलिटी इकोनॉमी जियोग्राफी तो कुछ है, मीडिया सेगमेंट उसको कवर करना है, ठीक है। तो आप देखिए कि आप कहाँ पर हो, आपको क्या आता है, आपने अभी तक क्या पढ़ा हुआ है जो एंट्रेंस एग्जाम में आएगा, ठीक है। तो एंट्रेंस एग्जाम का सिलेबस और प्रीवियस ईयर का पेपर देख के भी आप अंदाज़ा ज़रूर लगाइए, ठीक है। तो एम ए मास मीडिया 40 सीटें, PG diploma journalism 40, इसमें भी 40, टोटल 120 सीटें यहाँ हैं, 120 सीटें यहाँ हैं, ठीक है। इनका पूरा पेपर हिंदी में होता है और इनमें पोर्टफोलियो इंटरव्यू कुछ नहीं होता। यहाँ पर इन तीन कोर्सेज में, हिंदी वाले कोर्सेज में कोई पोर्टफोलियो नहीं होता, कोई इंटरव्यू नहीं होता, केवल और केवल 100 नंबर का रिटर्न टेस्ट होता है, जिसमें भी जो है 40 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आते हैं और 60 नंबर का लिखने का आता है सब्जेक्टिव, ठीक है। हाँ, इसमें नेगेटिव मार्किंग जरूर होती है, ठीक है। यहाँ जो 40 क्वेश्चन आते हैं ना, ये ये वाले, यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग होंगी। 40 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दिए जाएंगे, 100 नंबर का पेपर है, 40 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है विथ नेगेटिव मार्किंग है, 1/4 की नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर रहती है, ठीक है। जबकि यहाँ पर 60 नंबर के लिए जो आपको सब्जेक्टिव मैं कह सकता हूँ क्वेश्चन के जो आंसर आपको लिखने हैं, उसमें से भी आपको बहुत अच्छी राइटिंग करनी होती है, तभी जाके आपका कुछ हो सकता है, क्योंकि 60 नंबर का ही मामला है। इसमें अगर आपके कुछ फैक्चुअली पूछ लिया जो नहीं आता तो बहुत दिक्कत हो जाती है। कम से कम यहाँ पर यहाँ पर जो है 30 नंबर निकालने होते हैं कैसे भी करके, ठीक है। और यहाँ पर भी जब आप 30, 32, 35 निकाल लेते हैं, ठीक है, तो फिर बल्ले बल्ले होती है। कम से कम जो है 65 के अराउंड आपको जाना होता है, ठीक है। ये टारगेट लेके चलना होता है। कट ऑफ तो 55 के आसपास, 60 के अराउंड ऐसे ही चली जाती है, ठीक है। लेकिन जब आप तैयारी कर रहे हैं तो मान के चलिए कि आपको 65 नंबर बनाने हैं, तब आपके लिए सही रहेगा। और यहाँ पर ये जो 200 का मामला है, यहाँ पर आप 120 नंबर बना के चलिए और यहाँ पर तो मैक्सिमम से मैक्सिमम लाने की कोशिश कीजिए, ठीक है। तो यहाँ इन सब की जो सैम्पल टेस्ट रहता है, ठीक है, मॉडल पेपर टेस्ट है, मैं अपने कोर्स में करवाता हूँ, ठीक है। MEDIA EXAMS की हमारी एप्लीकेशन है जहाँ पर प्रिपरेशन कोर्सेज के रिगार्डिंग अवेलेबल है, इन चारों के लिए भी, इन तीनों के लिए भी, जहाँ पर आप जो है जामिया की इन एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन कर सकते हैं, ठीक है। I hope कि मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी है। इनमें इंटरव्यू पोर्टफोलियो होगा, इनमें नहीं होगा, ठीक है। और डिटेल जो चीज़ें हैं जब आप कोर्स ज्वाइन करते हैं तो पता चलती जाती है कि अच्छा अच्छा बहुत सी बारीकियां जितनी ज़्यादा आपको पता रहे एंट्रेंस एग्जाम के रिगार्डिंग उतना आपके लिए अच्छा रहता है, ठीक है। और जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करके जाएंगे इसके लिए तब जाके मज़ा आएगा, तब जाके आप कह सकते हो कि हाँ, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर एक अच्छी लेवल की आंसर राइटिंग करनी होती है। मैं कह रहा हूँ फिर से कि चलते फिरते नहीं लिख सकते कि चलो, बहुत से एस्पिरेंट्स क्या सोचते हैं, अच्छा रिटन एग्जाम होगा, करंट अफेयर के क्वेश्चन है, सोशल इकोनॉमिक पॉलिटिकल इश्यूज पे लिखना है, वो तो मैं बहुत लिखता हूँ, ठीक है। लेकिन जब आप लिख के आते हैं और आपको लगता भी है कि अरे मैं लिख दिया था, पूरी कॉपी भर दी थी, ठीक है, फिर जिस दिन रिजल्ट आता है तो पता चलता है कि अरे हम तो कहीं नहीं है, वेटिंग लिस्ट में भी नहीं है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि पर्टिकुलर एंट्रेंस एग्जाम के हिसाब से आपको एक तैयारी करनी होती है कि कैसे नंबर लाए जा सकेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मेन हमारा भी जो कोर्स चलता है उसमें यही फोकस रहता है प्रैक्टिस को लेकर, ठीक है, कि भले ही आप कहीं से भी पढ़ें लेकिन प्रैक्टिस आपको एक अच्छी जगह से करनी ज़रूरी है। अब एक यूपीएससी एस्पिरेंट्स कोचिंग करें या नहीं करें जीएस के लिए, लेकिन उसको जीएस के लिए जो है आंसर राइटिंग प्रैक्टिस के लिए जो है टेस्ट सीरीज ज्वाइन करनी होती है। उसको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लगाने के लिए जो है दस हज़ार पंद्रह हज़ार एम सी क्यूज़ कवर करने के लिए टेस्ट सीरीज़ लगानी ज़रूरी होती है। कोई भी एस्पिरेंट्स बिना कोचिंग के आज की डेट में सिलेक्शन ले सकता है, लेकिन बिना टेस्ट सीरीज़ के नहीं ले सकता। तो उसके लिए भी आप जो है हमसे जुड़ सकते हैं। वही चीज़ जो है हमारे कोर्स में MEDIA EXAMS की हमारे एप्लीकेशन पे रहती है। तो इस लेक्चर में इतना ही। Thank you very much, all the best.
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए MEDIA EXAMS को और करें अपने IIMC या JMI का सपना साकार। Download the app now.